नमस्कार, मैं गौरी वर्मा, देख रहे हैं आप CNEWS Bharat. वक्त हो चुका है न्यूज बुलेटिन का। बुलेटिन में बात होगी बलिया की। यहाँ amitshah ने साधा निशाना, कहा congress पिछड़ा विरोधी पार्टी है। बात करेंगे बस्ती की। यहाँ शॉर्ट सर्किट से लगी आग, घर का सारा सामान जलकर राख हुआ। बताएंगे कैसे पाकुड़ में लोकसभा चुनाव को लेकर पुलिस और अर्धसैनिक बलों ने निकाला फ्लैग मार्च। तमाम खबरों पर विस्तार से करेंगे चर्चा। खबर यूपी के बलिया से है, जहां बलिया लोकसभा के मालदेवपुर में भाजपा प्रत्याशी नीरज शेखर के समर्थन में चुनावी जनसभा को संबोधित करने पहुंचे bharat सरकार के गृह मंत्री amitshah का जोरदार स्वागत किया गया। amitshah की अध्यक्षता में सपा से नाराज नारद राय और राम इकबाल सिंह को पार्टी सदस्यता दिलाई गई। वहीं नारद राय ने मंच से लोगों का हाथ जोड़कर अभिवादन किया। नारद राय की सदस्यता दिलाने के बाद amitshah को फरसा भेंट कर अभिवादन किया। वहीं मंच गृह मंत्री amitshah ने विपक्ष पर जमकर हमला बोला, कहा कि सपा के शासन में बिजली की कड़ी समस्या थी, 3 से 4 घंटे बिजली आती थी, रमजान में पूरी बिजली आती थी, जन्माष्टमी के दिन बिजली नहीं आती थी। congress पिछड़ा विरोधी पार्टी है, congress पिछड़ों का आरक्षण मुसलमानों का देने का काम कर रही है। 4% और 5% तक आरक्षण मुसलमानों को दिया। जब तक भाजपा एक भी सांसद है तो पिछड़े के आरक्षण को हम हाथ में नहीं लगाने देंगे।
सपा के शासन में बिजली की समस्या थी, 3 घंटा 4 घंटा बिजली आती थी। रमजान में तो पूरी आती थी, जन्माष्टमी के दिन नहीं आती थी। आती थी बताइए? भाजपा सरकार आई, अब 18 घंटा बिजली लाने का काम हमारे योगी आदित्यनाथ ने किया।
बलिया से CNEWS संवाददाता राजू गुप्ता की रिपोर्ट। बस्ती में शॉर्ट सर्किट से लगी आग, घर का सारा सामान जलकर राख हो गया। स्थानीय लोगों की मदद से आग पर काबू पाया गया। लगभग आधे घंटे बाद पहुंची दमकल की गाड़ी। घटनास्थल से मात्र 3 किलोमीटर की दूरी पर है फायर स्टेशन। घटना वार्ड नंबर 10 रामलीला नगर पंचायत हरैया छकौड़ी पान वाले के घर का है। बस्ती से CNEWS संवाददाता दीपक सोनी की रिपोर्ट। धौलपुर जिला कारागार की खुली जेल में बंद एक कैदी फरार हो गया। हत्या के मामले में आजीवन कारावास की सजा काट रहा सवाई माधोपुर जिले का रहने वाला कैदी रोजाना की तरह सुबह काम करने के लिए खुली जेल से निकला, जो देर शाम खुली जेल में वापस नहीं लौटा। कैदी के वापस नहीं आने पर जेल प्रशासन ने कोतवाली पुलिस थाना पर मामला दर्ज कराया है। पुलिस कैदी की तलाश में जुटी हुई है।
कल सायंकाल बंदी ओपन कैंप में 7 PM पर उपस्थिति संबंधित कर्मचारी द्वारा ली जा रही थी। उस दौरान बंदी गजानंद उर्फ गज्जा सन ऑफ कल्याण सिंह अपनी उपस्थिति से हाजिर नहीं हुआ। इस संबंध में अग्रिम कार्रवाई हेतु हमने उसको तलाशा, उसके मोबाइल नंबर जो इस कार्यालय में दर्ज थे उससे संपर्क करने की कोशिश की तो वो स्विच ऑफ मिला। तत्पश्चात उच्च अधिकारियों को अवगत कराकर दंडित बंदी गजानंद गज्जू के खिलाफ फरारी का एफआईआर प्राथमिक रिपोर्ट संबंधित थाने को भिजवाई गई।
कहाँ का निवासी था सर?
ये गज्जा और गजानंद ये निवासी था आकोदिया, थाना बामनवास, जिला सवाई माधोपुर।
किन किन मुकदमों में ये बंदी था सर?
302 में
जी सर। और कब से रह रहा था?
FIR number 162/2008 PS Bamanwas प्रकरण में 302 में आजीवन कारावास में दंडित था। ये ओपन कैंप का बंदी था, सजा भुगत रहा था। इस दौरान ये फरार।
धौलपुर से सी न्यूज़ संवाददाता अनूप की रिपोर्ट। खबर एटा से है। यहाँ झोला छाप डॉक्टर अवैध रूप से चला रहा क्लिनिक। गांव कपरेता, पोस्ट बराई, थाना कोतवाली पिलुआ, जनपद एटा में अवैध रूप से संचालित हो रहा है क्लिनिक, जिसकी किसी के पास ना तो कोई डिग्री है और अवैध वसूली करता है डॉक्टर। एटा से सी न्यूज़ संवाददाता प्रवेश की रिपोर्ट। खबर पाकुड़ से है। यहाँ पुलिस अधीक्षक के निर्देश पर राजमहल लोकसभा 7वें अंतिम चरण चुनाव को शांतिपूर्ण करवाने के लिए पाकुड़ माल पहाड़ी ओपी थाना क्षेत्र में माल पहाड़ी ओपी पुलिस थाना प्रभारी सुखदेव शाह और सीआरपीएफ के पदाधिकारी अर्धसैनिक बल के जवानों ने माल पहाड़ी थाना क्षेत्र के नसीबपुर, पत्थरघट्टा, आंटो गली, सुंदर पहाड़ी, हमरूल तिल पहाड़ी, चेंगाडांगा, नेवी नगर तथा विक्रमपुर में फ्लैग मार्च कर बूथों का निरीक्षण किया। पाकुड़ शहरी एरिया गांधी चौक, तातीपाड़ा, काली तल्ला महिला टुकड़ी द्वारा पैदल मार्च निकालकर नागरिकों से भयमुक्त होकर मतदान करने और सामाजिक तत्वों की गतिविधियों को लेकर पुलिस को सूचित करने के बारे में कहा गया। पाकुड़ से सी न्यूज़ संवाददाता पंकज भगत की रिपोर्ट। फिलहाल के लिए बुलेटिन में बस इतना ही। देश दुनिया की बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए CNEWS Bharat.